अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप की हार और Joe Biden की जीत के बाद एक news anchor के कैमरे के सामने ही रोने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। न्यूज़ पढ़ने के समय रोने का ये वीडियो खुद पत्रकार ने ही ट्विटर पर ट्वीट करके शेयर किया है। Joe Biden की जीत के बाद ऑन एयर एक न्यूज़ बुलेटिन के दौरान CNN के news anchor van Jones रोने लगे। उनकी आवाज़ लड़खड़ाने लगी और उन्होंने अपने इस वीडियो को साझा करते हुए कहा कि यह चुनाव परिणाम अमेरिका के लिए बड़ी जीत है। जोन्स ने कहा कि इंसान का चरित्र काफ़ी मायने रखता है। इसके साथ ही जोन्स ने कहा कि आज अमेरिका के लिए एक अच्छा दिन है। उन्होंने कहा कि एक अच्छा अभिभावक होने के नाते, वह एक अच्छे पिता होने के नाते हमें अपने बच्चों को चरित्र के लिए अच्छी बातें सिखानी चाहिए। van जोन्स ने कहा कि यह चुनाव परिणाम अमेरिका के बहुत सारे लोगों के इच्छा व प्रयासों की देन है, जो वास्तव में काफ़ी पीड़ित है। anchor जोन्स ने Joe Biden की जीत पर जोन्स की संभावना जताते हुए कहा कि हमें उम्मीद है कि यह अमेरिका की शांति के लिए काम करेंगे। एक बार फिर से अमेरिका पहले ही तरह एकजुट व शांति प्रिय होगा। जोन्स ने डोनाल्ड ट्रंप के हारने पर कहा कि जिन लोगों की हार हुई है उसके लिए मुझे खेद है, लेकिन ये दावे से कह सकता हूँ कि अमेरिका के ज़्यादातर लोगों के लिए आज का दिन एक अच्छा और खुशी का दिन है। आपको बता दें, अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में जीतने के बाद पहली बार Joe Biden ने ट्वीट करके कहा था कि अमेरिका आपने हमारे महान देश का नेतृत्व करने के लिए हमें चुना है, इसके लिए आपका आभार। इसके साथ ही Joe Biden ने कहा कि हमारे लिए आगे की राह मुश्किल होगी, लेकिन वादा करता हूं कि सभी अमेरिकी नागरिकों का राष्ट्रपति बनूंगा, चाहे आपने मेरे लिए वोट किया हो या नहीं। आपने मुझे मुझ, आपने मुझ पर जो विश्वास जताया है, मैं उस पर खरा साबित होऊंगा।